Hello friends, welcome to Gargi classes. Rajasthan geography की सीरीज़ में आज अपन स्टार्ट करेंगे राजस्थान में जो Major Industries हैं उनके बारे में बात करेंगे। और स्पेसिफिकली देखें तो आज के इस वीडियो में अपन बात करने वाले हैं एग्रीकल्चर बेस्ड जो Major Industries हैं राजस्थान की उनके बारे में। ये अपना इस पर्टिकुलर टॉपिक का Part-1 रहेगा। आप हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम और टेलीग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो, जिनके लिंक्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। क्योंकि कुछ भी अगर एडिशनल एक्टिविटी, कुछ भी इन्फॉर्मेशन है, कई बार हम फेसबुक और इंस्टाग्राम पे भी अवेल कराते हैं, तो वहाँ से आपको, आप कहीं ना कहीं कनेक्टिविटी में अपने हमारे साथ में मेंटेन रह सकते हैं। और Gargi Classes को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो। Rajasthan Geography के अलावा राजस्थान हिस्ट्री चल रही है पैरेलल, वर्ल्ड ज्योग्राफी, जितना राजस्थान की एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज हैं या इनके अलावा जितनी और एग्जाम्स हैं, जितना सिलेबस कवर होना चाहिए उतना वर्ल्ड ज्योग्राफी का कवर कर चुका हूं मैं। उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, आप वहां पर जाके पूरी सीरीज़ देख सकते हैं। लगभग 24, 25 ऐसा समथिंग कुछ वीडियोज़ हैं और पूरा सिलेबस कवर है। उसमें फंडामेंटल्स भी मैंने कवर किए हैं, जिससे कि आपको कोई चीज़ समझने में प्रॉब्लम आए तो आप इजीली समझ सको। तो चलिए बिना ज़्यादा टाइम कंज्यूम किए अपन आगे प्रोसीड करते हैं। सबसे पहले अपन देखते हैं कि इंडस्ट्री बोलते क्या है, डेफिनेशन। बेसिकली होता क्या है, जब ह्यूमन बीइंग अपनी लाइवलीहुड मतलब अपनी दैनिक दिनचर्या को बढ़ाने के लिए या फिर जीवन निर्वाह करने के लिए जब कोई भी ऐसी एक्टिविटी करता है जिसमें मनी एक्सचेंज होता है, चाहे वो डायरेक्टली हो चाहे इनडायरेक्टली हो, तो उसको इंडस्ट्रियल एक्टिविटी कंसिडर कर दी जाती है। और वो जो पर्टिकुलर सेक्टर्स होते हैं उन सेक्टर्स को इंडस्ट्री बोल दिया जाता है। मतलब कि कोई भी ऐसी एक्टिविटी जिससे, जिसमें ह्यूमन बीइंग अपनी खुद की लाइवलीहुड को इंश्योर करता है, चाहे वो पैसे कमा करके करे या फिर किसी भी तरीके से पेट भर के भरने के लिए करे या अपनी जो नीड्स हैं उनको फुलफिल करने के लिए करे, तो वो जो एक्टिविटीज़ जिनके अंदर मनी का इन्वॉल्वमेंट आ रहा है डायरेक्टली या इनडायरेक्टली, हो सकता है आप सीधा लेन देन कर रहे हो, हो सकता है इनडायरेक्टली आप लेन देन कर रहे हो, चाहे वो बार्टर सिस्टम ही क्यों ना हो। बार्टर सिस्टम के बारे में आपने सुना होगा, जिसमें चीज़ों का आदान प्रदान होता है, वस्तु विनिमय जिसको हिंदी में बोलते हैं, तो चीज़ के बदले चीज़। तो वो जो एक्टिविटीज़ हैं जिनमें ये सारा मतलब ओरिएंटेशन है, जो मेन थीम है वो मनी आ जाए, जिसमें मनी एक्सचेंज हो, ठीक है, तो उसको बोल देते हैं इंडस्ट्रियल एक्टिविटी। और उन सेक्टर को पर्टिकुलर्स को क्या बोल दिया जाता है, इंडस्ट्रीज़। अगर राजस्थान में इंडस्ट्रीज़ की बात की जाए तो अपन राजस्थान की इंडस्ट्रीज़ को क्लासीफाई कर सकते हैं डिफरेंट डिफरेंट बेसिस पे। तो सबसे पहले कि रॉ मटेरियल जो अवेलेबल है, कच्चा माल जो अवेलेबल है वो किस फॉर्म में अवेलेबल है, तो वो तीन तरीके की कैटेगरीज में अपन डिफाइन कर सकते हैं, एग्रीकल्चर बेस्ड, मिनरल बेस्ड और केमिकल बेस्ड। तीन हो गई रॉ मटेरियल के बेसिस पे। राजस्थान की बात कर रहे हैं अपन स्पेसिफिकली, आप ये ध्यान रखना है यहाँ पे।
दूसरा ये तरीका हो सकता है इन्वेस्टमेंट बेस्ड, कि कितना पैसा इन्वेस्ट हुआ है। देखो कई बार मैं कमेंट देखता हूँ, उनके अंदर ये चीज़ बोली जाती है कि सर डेटा भी आप ऐड ऑन करो। देखो ये जो मैं सीरीज़ जो कवर कर रहा हूँ ये सारा स्टैटिक पोर्शन है, जहाँ पर बिल्कुल मैंडेटरी है कि हाँ डेटा वहाँ पर यूज़ करना है तो वो मैं यूज़ कर रहा हूँ। पर मैं एक बार ये कोशिश कर रहा हूँ कि स्टैटिक पोर्शन अगर अपना सॉलिड हो जाए तो देखो करंट अफेयर्स तो अपने कंटिन्यू चलते रहते हैं, टाइम के साथ में चेंज होते रहते हैं, तो वीडियो की रेलेवेंस कंटिन्यू बनी रहे उसके लिए अपने को स्टैटिक पोर्शन ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करना चाहिए। फिर उसके बाद में करंट अफेयर के ऊपर आपको रिलाई करना चाहिए। करंट अफेयर की जब बात की जाती है तो इकोनॉमिक सर्वे के वीडियोस में आपको अवेल कराऊंगा, हंड्रेड एंड वन परसेंट अवेल कराऊंगा, पर इससे पहले कम से कम अपने बेसिक्स तो क्लियर हों। जब बेसिक क्लियर होंगे तब जाके आप करंट अफेयर को अच्छे से लर्न कर पाओगे। प्रॉब्लम क्या है आज के एस्पिरेंट्स की, करंट अफेयर का एक हवा बना हुआ है कि करंट अफेयर बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है। अरे भाई इंपॉर्टेंट है, पर इसके लिए पहले आप स्टैटिक पोर्शन में तो अंडरस्टैंडिंग तो डेवलप करो, नहीं करंट अफेयर में आप क्या समझोगे। तो स्टैटिक पोर्शन अपना पहले कवर होना ज़रूरी है। अच्छा एक चीज़ और बताऊँ मैं, ये जो इंडस्ट्रीज़ वाला टॉपिक है ये आप राजस्थान की इकोनॉमी में भी एज इट इज़ यूज़ कर सकते हो, वहाँ पर भी काम आ जाएगा। जैसे मैं Rajasthan Economy कवर करूँगा तो उसकी प्लेलिस्ट में इनके वीडियोज़ को ऐड कर दूंगा, कहाँ पर सेट हो गए, जिस मतलब एक क्रोनोलॉजी में जहाँ पर सेट हो पाएंगे वहाँ पर। तो ज़्यादा कोई इतना कुछ वो नहीं है कि हाँ Rajasthan Geography और हिस्ट्री, सॉरी Rajasthan Geography और Rajasthan Economy के अंदर अलग से अपने को इंडस्ट्रीज़ पढ़नी है, कहीं ना कहीं कोरिलेट करके चलता है, कोई इशू नहीं आता। थोड़ा बहुत ऊपर नीचे होता है तो वो करंट अफेयर ओरिएंटेशन बेसिस अपन देख लेंगे। ओके, अब देखते हैं बेस्ड ऑन इन्वेस्टमेंट कि कितना पैसा लगाया गया है। तो इन्वेस्टमेंट के बेसिस पे अभी रिसेंटली गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने डेफिनेशन भी चेंज की है just because of lockdown process, ये जो क्राइसिस चल रहा है कि कैसे भी करके इन्वेस्टमेंट को अट्रैक्ट किया जाए। तो इस बेसिस पे राजस्थान में इन्वेस्टमेंट बेस्ड जो इंडस्ट्रीज़ हैं उनको अगर क्लासीफाई करें तो माइक्रो, स्मॉल और मीडियम इंडस्ट्री, ये तीन तरीके की होती है। ठीक है, अब इनके अंदर सर्व इंडस्ट्री भी है, सर्विस सेक्टर, मैन्युफैक्चरिंग। अब यहाँ पर अपना जो मेन टारगेट है, इंडस्ट्री अगर टर्म आ रही है तो आप इंडस्ट्री को केवल इंडस्ट्री लिखी हुई आ रही है तो वहाँ पर आप ये कह सकते हो कि यहाँ पे बात कर रहे हैं अपन मैन्युफैक्चरिंग या कोई भी लेबर बेस्ड मिल्स का काम होता है जहाँ पे कारखाने चलते हैं, उनकी बात कर रहे हैं अपन यहाँ पे। फिर नेक्स्ट जो क्लासिफिकेशन है वो ओनरशिप बेस्ड है कि मालिक कौन है, मालिकाना हक किसके पास में है। गवर्नमेंट के पास में है तो वो पब्लिक इंडस्ट्री हो जाती है। प्राइवेट इंडिविजुअल्स या प्राइवेट ग्रुप्स के पास में है तो उनको प्राइवेट सेक्टर की कंपनीज बोल दिया जाता है। या फिर बहुत सारे छोटे छोटे प्राइवेट सेक्टर के सेल्फ एम्प्लॉयड लोग साथ में आकर के फिर अपना एक ग्रुप बनाते हैं और फिर लॉन्च करते हैं, तब वो कोऑपरेटिव ओनरशिप में आ जाती है। और एक हो जाती है मल्टीनेशनल कंपनीज जैसे यूट्यूब। ठीक है, तो इस तरीके से चार तरीकों में अपन डिफाइन कर सकते हैं ओनरशिप बेसिस पे।
अब अपन एक एक जो सेगमेंट है, एक एक पार्ट है, उसको एक एक पिक करेंगे, जिसमें सबसे पहला अपना फोकस रहेगा रॉ मटेरियल बेस्ड इंडस्ट्रीज़ राजस्थान में कौन कौन सी चलती है। राजस्थान में अगर रॉ मटेरियल बेस्ड इंडस्ट्रीज़ की बात की जाए तो तीन इंडस्ट्रीज़ अपन डिफाइन कर सकते हैं। एक तो एग्रीकल्चर बेस्ड, कि एग्रीकल्चर एग्रीकल्चर के नियर बाय जो भी सेक्टर्स होते हैं, चाहे वो एग्रीकल्चर से रिलेटेड आप हॉर्टिकल्चर की बात कर लो, चाहे मिल्क प्रोड्यूस मिल्क प्रोडक्शन की बात बात कर लो, मीट इंडस्ट्री की बात कर लो, वो सारा एग्रीकल्चर में आ जाता है। तो एग्रीकल्चर बेस्ड। दूसरा हो सकता है मिनरल बेस्ड, खनिजों पे आधारित, और तीसरा हो गया केमिकल इंडस्ट्री, रसायन, मतलब जहाँ पे फर्टिलाइजर्स का भी काम हो सकता है और दूसरे भी केमिकल्स जो चाहे किसी भी वे में काम कर रहे हों राजस्थान में, अगर उनका है प्रोडक्शन कहीं पे तो वो इंडस्ट्रीज़ आ जाएंगी। तो अभी अपन जो बात करेंगे वो है अपना एग्रीकल्चर बेस्ड इंडस्ट्रीज़ की। अब एग्रीकल्चर बेस्ड इंडस्ट्री राजस्थान के अंदर जो मिलती हैं उनमें है cotton industry, sugar industry, wine या अल्कोहल इंडस्ट्री, Vegetable घी जिसको वनस्पति घी बोलते हैं, डालडा घी भी बोल देते हैं वो, मिल्क पाउडर, बायोडीजल इंडस्ट्री और अदर इंडस्ट्रीज़। अपन फोकस कर रहे हैं जो इंपॉर्टेंट इंडस्ट्रीज़ हैं। मैं रिपीट कर रहा हूँ, राजस्थान है अपना कॉन्टेक्स्ट, कहीं आप सोचो कि और भी होती हैं, यहाँ पर अपन वो क्लासिफिकेशन नहीं देख रहे हैं इंडस्ट्री कितने टाइप की होती है, अपन राजस्थान की ज्योग्राफी पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ रहे हैं। सबसे पहले एग्रीकल्चर बेस्ड इंडस्ट्री की बात की जाए तो Cotton इंडस्ट्री, ये राजस्थान का सबसे पुराना और ऑर्गेनाइज्ड इंडस्ट्री इंडस्ट्रियल सेक्टर है, जिसकी शुरुआत अगर देखी जाए तो पहली Cotton मिल राजस्थान में लगा दी गई थी 1889 में। किस नाम से? द कृष्णा मिल। कहाँ पर लगाई गई? ब्यावर। ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है, कई बार पूछ लिया जाता है कि राजस्थान की पहली कौन सी Cotton मिल थी, तो ऑप्शन में अगर आपने को दिख जाए तो द कृष्णा मिल ब्यावर में। राजस्थान में अगर मैनचेस्टर की बात की जाए कि राजस्थान का मैनचेस्टर किसको बोला जाता है, देखो मैनचेस्टर जो है वो अपनी एक सिग्निफिकेंस रखता है कॉलोनियल पीरियड में। वैसे तो आपको आइडिया लग गया होगा मैनचेस्टर कहाँ है, वर्ल्ड कप देखा होगा आपने 2019 वाला, तो मैनचेस्टर जहाँ पे ओल्ड ट्रैफोर्ड जो मैच हुआ था इंडिया और इंग्लैंड के बीच में, जिसने जिसमें इंडिया की ड्रेस चेंज करनी पड़ी थी और इंडिया हारा था वो मैच, राइट। तो मैनचेस्टर जो है वो कॉलोनियल पीरियड के टाइम पे अपनी Cotton इंडस्ट्री के लिए बहुत फेमस रहा था। और जब मॉडर्न हिस्ट्री में, या तो आपने पढ़ लिया होगा, नहीं पढ़ा हो तो मैं थोड़ा आइडिया देता हूँ कि मॉडर्न हिस्ट्री के टाइम पे क्या था, जब इंग्लिश रूल चल रहा था इंडिया पे, तो यहाँ से रॉ मटेरियल उठाते थे अंग्रेज़, ले जाते थे मैनचेस्टर में, और मैनचेस्टर वाले नियर बाई रीजन में वहाँ पर मिल्स में फिर उसकी रिफाइनिंग हो गई, क्लोथ प्रोडक्शन होता था, और वो आकर के फिर बेचते थे इंडिया में ही वापस। तो आप देखो यहाँ से ही कच्चा माल उठाते थे, बस प्रोसेसिंग प्रोसेसिंग की और वापस इंडिया में ला के डंप करते थे वो। तो बेनिफिट किसको रहा ये प्रॉफिट पूरा का पूरा ये कंपनीज कमाती थी। ऐसे इकोनॉमिक एक्सप्लॉयटेशन होता रहा है इंडियंस का बेसिकली। खैर ये कॉन्टेक्स्ट नहीं था। तो सूती कपड़ों का अपने आप में बहुत ही बड़ी इंडस्ट्रियल सिग्निफिकेंस रही हुई है मैनचेस्टर की।
तो आज के टाइम पे अगर राजस्थान में देखें तो राजस्थान का मैनचेस्टर, मतलब जहाँ पर Cotton इंडस्ट्री बहुत ज़्यादा प्रेवलेंट है, बहुत ज़्यादा फ्लोरिश हुई है, तो वो है भीलवाड़ा। आपको क्लियर हो गई हुई ये चीज़ें। Cotton इंडस्ट्री राजस्थान में पब्लिक, प्राइवेट और कॉपरेटिव तीनों सेक्टर्स में काम करती है। कहने का मतलब गवर्नमेंट की ऑनरशिप में भी, प्राइवेट जो इंस्टीट्यूशंस हैं, ग्रुप्स हैं उनके अंडर में भी, और कॉपरेटिव्स मतलब कुछ लोगों का साथ में आकर के काम करने पर भी। अगर इंपॉर्टेंट मिल्स की बात करें कि कौन-कौन से इंपॉर्टेंट कारखाने राजस्थान में हैं या फिर लगे हैं प्रीवियसली, तो पहली है, बात करेंगे अपन बिफोर इंडिपेंडेंस, 1947 से पहले जब प्रिंसली स्टेट्स हुआ करते थे राजस्थान में या फिर इंग्लिश रूल था। पहली थी द कृष्णा मिल जो 1889 में स्टैब्लिश की थी सेठ दामोदर दास ने, कहाँ पर? ब्यावर में। फिर 1906 में द एडवर्ड मिल्स, ये भी ब्यावर में ही स्टैब्लिश की गई थी। फिर 1925 में श्री महालक्ष्मी मिल्स, ये भी ब्यावर में ही स्टैब्लिश की गई थी। फिर मेवाड़ टेक्सटाइल मिल स्टैब्लिश की गई थी भीलवाड़ा में 1938 में। ये ईयर्स आप ध्यान रखते जाना कौन से ईयर में ये स्टैब्लिश हुई थी। फिर स्टैब्लिश हुई 1942 में पाली में महाराजा उम्मेद सिंह मिल के नाम से। और फिर 1946 में शार्दुल टेक्सटाइल मिल्स जो कि गंगानगर में स्टैब्लिश हुई थी। तो ये जो थी ये सारी की सारी प्राइवेट सेक्टर में थी, क्योंकि गवर्नमेंट का तो इतना कोई इन्वॉल्वमेंट था नहीं। गवर्नमेंट का तो टारगेट क्या था? गवर्नमेंट कौन? ब्रिटिशर्स। उनका टारगेट तो केवल इतना सही था कि बेनिफिट कमाओ, ज़्यादा दिमाग लगाओ ही नहीं, यहाँ का क्या वेलफेयर इंश्योर करना है लोगों का। देखो गवर्नमेंट का रोल कब आता है? जब लोकल पीपल जो भी हैं, जो गरीब हैं, डाउन ट्रोडन सेक्शंस हैं, वल्नरेबल सेक्शंस हैं, जिनकी इनकम लेवल बहुत कम होती है, तो उनकी एक सिक्योरिटी को इंश्योर करने के लिए गवर्नमेंट को कहीं ना कहीं इन्वॉल्व होना पड़ता है। पर इस टाइम तक तो अंग्रेजों का केवल और केवल एक ही काम था, खुद का बेनिफिट देखना, यहाँ के लोकल लोगों के बारे में क्या सोचना था। तो इस वजह से ये सारी जो इंडस्ट्री थी, ये सारी सारी कौन सी थी? प्राइवेट सेक्टर इंडस्ट्री थी। इंडिपेंडेंस के बाद में देखें तो राजस्थान में आदित्य मिल्स स्टैब्लिश की गई किशनगढ़ अजमेर में। राजस्थान टेक्सटाइल मिल स्टैब्लिश की गई थी भवानी मंडी झालावाड़ में। Shri Vijayanagar cotton mill establish की गई थी विजयनगर अजमेर में। और उदयपुर Cotton मिल स्टैब्लिश की गई थी उदयपुर में। राजस्थान कोऑपरेटिव मिल्स, यहाँ पे देखो आप, राजस्थान कोऑपरेटिव मिल्स ये गुलाबपुरा भीलवाड़ा में स्टैब्लिश की गई और श्री गोपाल टेक्सटाइल कोटा में स्टैब्लिश की गई आफ्टर इंडिपेंडेंस। अगर देखें तो अपन तो बिफोर इंडिपेंडेंस और आफ्टर इंडिपेंडेंस। पर होता क्या है, जैसे जैसे आगे बढ़ते हैं इकोनॉमिक इश्यूज आना शुरू हो जाते हैं। इंडिया धीरे धीरे ग्रोथ की तरफ बढ़ता है, तो अब इकोनॉमी को एड्रेस करना भी ज़रूरी हो गया था। पहले तो गरीबी ही थी, अब गरीबी के साथ में अब कैसे भी करके वेलफेयर के साथ में अपने को ग्रोथ भी इंश्योर करनी है इंटरनेशनल लेवल पे, क्योंकि आसपास के देश जब ग्रोथ करते हैं तो अपने को भी यूँ लगता है कि वही बात कि अपना पड़ोसी अगर ग्रोथ करता है तो अपना भी मन करता है कि अपन भी थोड़ी और मेहनत करें। आप प्रिपरेशन भी कर रहे हो तो कहीं ना कहीं कॉम्पिटिटिव फील तो आती है ही, तो वही चीज़ होना शुरू हो गई थी। तो क्या 1974 के टाइम तक आते आते इंडिया में इकोनॉमिक स्टैग्नेशन मतलब जो आज आप फील कर रहे हो कि मार्केट में डिमांड नहीं है। मैंने एडिटोरियल में ये चीज़ बताई थी कि मार्केट में डिमांड नहीं है, सप्लाई बहुत ज़्यादा है। ऐसी ही सिचुएशन पहले भी हुई थी कि मतलब इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ एक तरीके से रुकना शुरू हो गई थी। कहने का मतलब जो शुरुआती फाइव ईयर प्लान्स थे, चाहे वो फर्स्ट हो या सेकंड हो, जिसमें ग्रोथ रेट इंडिया में बहुत अच्छी रजिस्टर की गई थी, वो जो ग्रोथ रेट थी वो कहीं ना कहीं रुकना शुरू हो गई थी। That means कि इकोनॉमी में सर्कुलेशन, मनी सर्कुलेशन रुकना शुरू हो गया था। तो इस वजह से जब ये 1974 का टाइम था तो रूल किसका चल रहा था? इंदिरा गांधी गवर्नमेंट थी उस टाइम पे, कांग्रेस की गवर्नमेंट थी और इंदिरा गांधी के पास में बहुत पावर थी उस टाइम। तो उन्होंने फिर इस टाइम पे नेशनलाइजेशन करना शुरू कर दिया, राष्ट्रीयकरण करना शुरू कर दिया कि जो भी प्रॉपर्टीज़ घाटे में जा रही है या फिर जो भी प्रॉपर्टीज़ इकोनॉमिकली बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है उस प्रॉपर्टी को इंडियन प्रॉपर्टी डिक्लेयर कर दिया जाए। ठीक है, अब इंडियन प्रॉपर्टी डिक्लेयर करने के लिए क्या करना पड़ेगा आपको? उन सारी प्रॉपर्टीज़ को टेक ओवर करना पड़ेगा और गवर्नमेंट का ऑनरशिप डिक्लेयर करनी पड़ेगी। तो 1974 में ये इकोनॉमिक स्टैग्नेशन था जिसका इफेक्ट इन Cotton मिल्स पे भी आना शुरू हो गया था। तब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने नेशनल क्लोथ कॉरपोरेशन करके एक इंस्टीट्यूशन स्टैब्लिश किया और उस इंस्टीट्यूशन के अंडर में पहली बार एडवर्ड मिल्स, श्री महालक्ष्मी मिल्स और श्री विजय Cotton मिल्स, इनको मिला, इनको एक तरीके से टेक ओवर कर लिया और इनको टैग दे दिया गवर्नमेंट इंडस्ट्री का, मतलब ये पब्लिक सेक्टर में आ गई थी। तो कहने का मतलब 1974 से पहले ये जितनी भी अपन ने देखी, चाहे बिफोर इंडिपेंडेंस हो या आफ्टर इंडिपेंडेंस हो, ये सारी इंडस्ट्रीज कौन से सेक्टर में थी? प्राइवेट सेक्टर में। पर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने क्या किया, सारी का मतलब मेनली आफ्टर इंडिपेंडेंस वाली mainly government of India sorry private sector में थी मेनली, पर जैसे ही ये 1974 का ये स्टेप लिया गया तो उसके बाद में ये जो तीन इंपॉर्टेंट मिल्स थी, एडवर्ड मिल्स, दूसरी हो गई श्री महालक्ष्मी मिल्स और श्री विजय Cotton मिल्स, इनको भी नेशनल नेशनलाइजेशन कर दिया गया, इनका राष्ट्रीयकरण कर दिया गया। तो इस तरीके से Cotton इंडस्ट्री को क्या है, एक टैग मिल गया पब्लिक सेक्टर का, पब्लिक इंडस्ट्री का टैग मिला 1974 में। तो डायरेक्टली इनडायरेक्टली यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चंस निकलते हैं, आप ध्यान रखना इन चीज़ों का। जैसे कि नाइन्टी मतलब इंडिया में Cotton इंडस्ट्री को पब्लिक सेक्टर का टैग या पब्लिक सेक्टर में कब कंसिडर किया गया, तो यहाँ से क्लियर हो रहा है 1974 में जब नेशनल क्लोथ कॉरपोरेशन स्टैब्लिश किया गया। अच्छा, एक चीज़ और, स्टूडेंट्स की डिमांड आ रही थी कि सर एमसीक्यूज बेस्ड भी क्वेश्चन आप देना शुरू करो। बेसिकली देखो, आपको पता है कि मैं दो से तीन सीरीज़ ऑलरेडी कवर कर रहा हूँ, बट हाँ I can assure you कि जैसे जैसे अब वीडियोस अपने कवर हो रहे हैं, मैं आपको डेफिनेटली संडे को एक एमसीक्यू की अपन सीरीज़ शुरू कर देंगे जल्दी। पर अभी जो फर्स्ट कमिंग जो मेरा प्राइम टारगेट जो बन रहा है वो है कि आर्ट एंड कल्चर शुरू की जाए आपके लिए, क्योंकि इसकी डिमांड भी बहुत ज़्यादा आ रही है। देखो अकेला हूँ, करने की कोशिश पूरी कर रहा हूँ, but still you have to be with me. चलो फिर देखते हैं कोऑपरेटिव सेक्टर के अंदर Cotton इंडस्ट्री कौन कौन सी बनी राजस्थान में, जिसमें राजस्थान कोऑपरेटिव स्पिनिंग मिल्स ये गुलाबपुरा भीलवाड़ा में स्टैब्लिश की गई थी 1965 में। तो ये ध्यान रखने एग्जांपल्स हैं आपके लिए, एज इट इज़ रटना पड़ेगा इनको, रटने के अलावा कोई स्कोप ही नहीं है, ठीक है। कोऑपरेटिव सेक्टर मैंने आपको बता ही दिया। कोऑपरेशन मतलब दो या दो से ज़्यादा लोग आकर के मिलें और फिर बाद में अपनी एक आइडिया के लिए वो बैठ करके प्लानिंग करें, गवर्नमेंट से लोन ले, बैंक से लोन लें और फिर उसके बाद में अपने काम को आगे कैरी फॉरवर्ड करें, फिर बेनिफिट जो भी हो उसको डिवाइड कर ले खुद के बीच में, ठीक है। तो कहने का मतलब ए बी सी तीन आदमी हैं, तीनों चाहते हैं कि डेयरी मिल्क डेयरी अपन ओपन कर लें जिससे कि अपन प्रॉफिट गेन कर सकते हैं। पर इसके पास पाँच लाख है, इसके पास भी पाँच है, इसके पास भी पाँच है, और जो डेयरी है उसको स्टैब्लिश करने के लिए चाहिए बीस लाख रुपए, और तो बीस लाख रुपए में से पंद्रह लाख तो इन तीनों ने मिलकर कर लिए, पर पाँच लाख रुपए फिर बात कर ली बैंक से, तो बैंक ने लोन कर दिया। ऐसे करके बीस लाख अरेंज हो गए और फिर बाद में इन्होंने एक काम करना शुरू कर दिया। तो ये कॉपरेशन का एक एग्जाम्पल है। इसी तरीके से कोऑपरेटिव जो इंडस्ट्री है वो काम करती है, चाहे वो किसी भी सेक्टर में कहीं पर भी काम कर रही हो, ठीक है। श्री गंगानगर कोऑपरेटिव स्पिनिंग मिल्स ये 1978 में हनुमानगढ़ में, अभी करंटली हनुमानगढ़ में है, उस टाइम पे हनुमानगढ़ नहीं हुआ करता था। तो श्री गंगानगर कोऑपरेटिव स्पिनिंग मिल्स ये हनुमानगढ़ में स्टैब्लिश की हुई 1978 में। गंगापुर कोऑपरेटिव स्पिनिंग मिल्स ये भीलवाड़ा में स्टैब्लिश स्टैब्लिश की गई। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट जो Cotton इंडस्ट्रीज थी राजस्थान में, चाहे वो अपन बिफोर इंडिपेंडेंस, आफ्टर इंडिपेंडेंस और कोऑपरेटिव सेक्टर में देखें तो वो। अब बात करते हैं कि कौन सी इंस्टीट्यूशन इन सारे जो एक्टिविटीज़ होती हैं Cotton के इर्द गिर्द, Cotton इंडस्ट्री बेस्ड में, तो उनको कौन रेगुलेट करता है। तो फर्स्ट अप्रैल 1993 को Rajasthan state cooperative spinning and ginning mills limited establish किया गया, जिसकी शॉर्ट फॉर्म क्या होती है, स्पिनफेड। तो ये भी आप ध्यान रखना, स्पिनफेड की फुल फॉर्म क्या है, Rajasthan state cooperative spinning and ginning mills limited. तो कहीं पे उल्टा सीधा एस से शुरू करके कुछ बोल दे तो आप कंफ्यूज मत हो जाना, राइट। ऑब्जेक्टिव क्या है इसका, गवर्नमेंट और प्राइवेट सेक्टर में जितनी भी Cotton मिल्स लग रही है उनको रेगुलेट करना। अब यहाँ पे आप देखो कितनी इंटरेस्टिंग बात आ रही है। स्टैब्लिश कब हुआ, रेगुलेशन की जरूरत कब पड़ी, जब 1993। अब इस टाइम क्या हो गया था, 1990s में इंडिया में लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन, मतलब इंटरनेशनल कंपनीज ने भी इन्वेस्ट करना शुरू कर दिया था।
फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट आना शुरू हो गई थी, मार्केट ओपन हो गया था, तो वहाँ पर एक रेगुलेटर की ज़रूरत तो पड़ेगी कि इंटरनेशनल एक्सपोजर अगर अपने को मिल रहा है तो अपने को कहीं ना कहीं कंट्रोलिंग की ज़रूरत भी पड़ेगी। तो वो कंट्रोलिंग इंश्योर करने के लिए फिर ये स्पिन फेड स्टैब्लिश की गई थी। तो आप देखा करो हमेशा ये जितने भी डिसिप्लिन है ये इंटरलिंक्ड होते हैं, सेपरेट नहीं होता। उधर इकोनॉमी में कुछ चेंजेज हुए तो जोग्राफिकल चेंजेज आने लग गए। जैसे कोई आपके नियर बाई बड़ा सा फॉरेस्ट एरिया है, अब वहाँ पर आप देखोगे कितना नेचुरल ब्यूटी है, सब कुछ एकदम फर्स्ट क्लास है। अब वहाँ पर पता पड़ता है कि उस फॉरेस्ट लैंड के नीचे रिजर्वायर्स हैं यूरेनियम के। अब होते नहीं यूजुअली, पर ऐसी यूरेनियम रिजर्वायर मिलते हैं इग्नस रॉक्स में, मैं एग्जांपल दे रहा हूँ एक थोड़ा सा। वहाँ पर मान लो कोयले के रिजर्वायर मिल गए या फिर कोई बड़ी चीज़ मिल गई या कोई भी चीज़ मिल गई, फॉर एग्जांपल आयरन ओर मिल गया, तो अब आप क्या करोगे? वहाँ पर पॉलिसी बनेगी, सेंट्रल गवर्नमेंट अपनी तरफ से कोई थोपेगी चीज़ें कि हाँ भाई यहाँ पर अपने को आयरन मिल रहा है, सस्ते में खुदाई हो सकती है, तो क्या होगा, जंगल की कटाई कर दी जाएगी। तो कहने का मतलब केवल और केवल एक रिसर्च के बेसिस पे पूरा लैंडस्केप चेंज हो जाएगा। तो एक इफेक्ट कंपटीशन इंटरनेशनल लेवल पे कि इकोनॉमी कौन सी पावरफुल बन रही है, कंपटीशन के बेसिस पे गवर्नमेंट ने पॉलिसी फॉर्मुलेट की, रिसर्च हुई, आयरन और का रिसर्च हुआ, आयरन और मिला, और उसके बाद में जंगलों की कटाई शुरू। मेट्रो प्रोजेक्ट लग रहा है, चाहे मेट्रो क्या बुलेट बुलेट ट्रेन प्रोजेक्ट चल रहा है, अब उसमें चाहे कितने ही कुछ जंगल कट रहे हैं, कट रहे हैं, समझ गए। तो ये इंटरडिसिप्लिनरी अप्रोचेज होती हैं जिसके अंदर काम किया जाता है। अगर करंट सिनेरियो की बात की जाए तो राजस्थान में लगभग चौंतीस मिल्स हैं, सबसे ज़्यादा भीलवाड़ा में है। ठीक है, भीलवाड़ा को अपन ने क्या क्या नाम दिया था, Manchester of Rajasthan, textile city का भी टैग दिया हुआ है इसको दो हज़ार नौ में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा, और town of export excellence for textile, ये भी भीलवाड़ा को टैग मिला हुआ। अगर राजस्थान की बात की जाए तो ये भीलवाड़ा जो है cotton industry point of view से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। आप इस चीज़ को बिल्कुल भी इग्नोर मत करना। ओके, चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट आती है Sugar इंडस्ट्री। अब Sugar इंडस्ट्री जो है ये राजस्थान की second largest organised agriculture based industry है। ऑर्गेनाइज्ड और अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर का आपको पता होगा थोड़ा बहुत, नहीं पता है तो आप समझने की कोशिश करना कि अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर क्या होता है, जहाँ पर डिमांड बेस है। फॉर एग्जांपल कोई नया काम आ गया, टेंडर आ गया, कोई कॉन्ट्रैक्ट आ गया, तो आपको कॉल करके बुला लिया जाएगा, जो भी लेबर है लेबर फोर्सेस को कॉल करके बुला लिया जाएगा, भाई काम आ गया, काम आ गया, वो काम कर लेंगे और उनको डेली बेसिस पे वेजेस दे दिए जाएंगे, और जैसे ही काम खत्म हुआ भाई रवाना हो जाओ। जबकि ऑर्गेनाइज सेक्टर में एक पूरे साल का प्लान होता है जिसमें उनकी छुट्टियां भी फिक्स होती हैं, जिनमें उनका काम भी फिक्स होता है, जिनमें उनके आउटकम बेसिस उनकी परफॉर्मेंस भी कैलिब्रेट होती है, और उनको सोशल सिक्योरिटी भी प्रोवाइड की जाती है, इंश्योरेंस का भी ये काम होता है, टैक्सेशन भी मिलता है, बोनस भी मिलता है, वो सारी चीज़ें फिक्स होती है एक फॉर्मेटिव वे के अंदर, मतलब ऑर्गेनाइज्ड वे के अंदर काम करती है। तो अनऑर्गेनाइज्ड और ऑर्गेनाइज्ड सेक्टर, अब आपको थोड़ा डिस्क्रिमिनेशन करने में प्रॉब्लम नहीं आएगी।
तो ऑर्गेनाइज्ड एग्रीकल्चर बेस्ड इंडस्ट्री की बात की जाए तो ये सेकंड लार्जेस्ट इंडस्ट्री है राजस्थान की, Sugar इंडस्ट्री की बात की जाए। अगर इंपॉर्टेंट Sugar मिल्स की बात की जाए तो 1932 में भोपाल सागर चित्तौड़गढ़ में प्राइवेट सेक्टर की पहली मिल स्टैब्लिश की गई थी, जिसका नाम दिया गया था the Mewar sugar mills. Okay, फिर दूसरी इंपॉर्टेंट Sugar मिल रही, उसका नाम था बीकानेर इंडस्ट्रियल कॉरपोरेशन, जिसको स्टैब्लिश किया गया था 1937 में गंगानगर में ही। ये भी प्राइवेट सेक्टर की थी, पर 1956 में, अब यहाँ पे देखो आप बीकानेर क्यों नाम आया है, ये मैंने ज्योग्राफी हिस्ट्री में बार बार बोला है, और इस्टेब्लिश कहाँ, गंगानगर, क्योंकि ये बीकानेर प्रिंसली स्टेट था, पता होगा आपको, ठीक है। जो जो राव गंगा सिंह जो थे वो थे किंग थे इस टाइम पे 1937 के टाइम पे। तो इनके टाइम पे जो भी डेवलपमेंट हुआ वो आप यहाँ पे समझ सकते हो कि किस तरीके से बीकानेर प्रिंसली स्टेट था, तो गंगानगर में स्टैब्लिश होने के बावजूद भी बीकानेर इसका नाम रहा, तो ये कंफ्यूज मत होना आप, राइट। तो 1956 में स्टेट गवर्नमेंट ने इस बीकानेर इंडस्ट्रियल कॉरपोरेशन को टेक ओवर कर लिया और यहाँ पर इसको गवर्नमेंट टैग मिल गया, क्योंकि नेशनलाइजेशन एक तरीके से गवर्नमेंट ने टेक ओवर किया, नेशनलाइजेशन नहीं स्टेट गवर्नमेंट ने टेक ओवर किया, नेशनल गवर्नमेंट ने तो अभी नहीं कह सकते अपन, ठीक है। इसमें फिर इसका नाम बदल करके कर दिया गया था बीकानेर इंडस्ट्रियल कॉरपोरेशन का क्या, Rajasthan state Ganganagar sugar mills. ये ध्यान रखना, Rajasthan state sugar mills Ganganagar, ये नाम कर दिया गया था राजस्थान गवर्नमेंट ने जब टेक ओवर किया 1956 में। इसके अलावा केशोराय पाटन में Sugar मिल स्टैब्लिश की गई थी 1965 में। ये कोऑपरेटिव सेक्टर का एक एग्जाम्पल है। Cotton में तो अपन ने देखा, वही एग्जाम्पल यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं अपन, ठीक है। तो कोऑपरेटिव सेक्टर में इन्होंने मिलके, बहुत सारे लोगों ने मिलकर, बहुत जो लीडर मतलब एक तरीके से थोड़े धनी थे, रिच पीपल थे, पर इतना भी नहीं था उनके पास पैसा कि वो खुद से इस्टेब्लिश कर सकें, तो उन्होंने खुद ना एक खुद का एक कार्टल ग्रुप बनाया और अपनी खुद की इंडस्ट्री लॉन्च कर दी 1965 केशोराय पाटन में, जो बूंदी में है, जो आज बंद है, ठीक है। तो ये कई बार पूछ लिया जाता है, कोऑपरेटिव सेक्टर की पहली इंडस्ट्री Sugar इंडस्ट्री राजस्थान की कौन सी है। फिर ये जो गंगानगर Sugar मिल है जिसके बारे में अपन ने देखा, राजस्थान गंगानगर Sugar मिल, इसको गवर्नमेंट ने टेक ओवर कर लिया था 1956 में। ये गवर्नमेंट सेक्टर की इंडस्ट्री हो गई। इसकी बारे में कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें बताऊं। यहाँ पर 1968 में बीट रूट मतलब चुकंदर के आधार पर, चुकंदर बेस्ड Sugar प्रोडक्शन होना शुरू हो गया था। और जैसे ही ये 1968 में beet root based sugar production शुरू हुआ तो, तो एशिया की ये पहली मिल हो गई थी जहाँ पर Sugar प्रोडक्शन बीट रूट बेस्ड था। ये ध्यान रखना, एशियाज फर्स्ट। यहाँ पर अल्कोहल प्रोडक्शन भी हुआ था सिरा बेस्ड। फिर कुछ टाइम बाद में मशीनरी थोड़ी ऑब्सोलीट हो गई, पुरानी होना शुरू हो गई, रिनोवेशन नहीं हुआ मशीनरी का, तो ये जो Sugar प्रोडक्शन, अल्कोहल प्रोडक्शन था, इस पर तो लग गई थोड़ी सी रोक, मतलब अपने आप ही कंस्ट्रेंट आना शुरू हो गए, बेनिफिट प्रॉफिटेबिलिटी डाउन हो गई थी। तब जा कर के फिर जो धौलपुर की हाईटेक प्रेसिजन ग्लास फैक्ट्री, पढ़ेंगे अपन मिनरल्स में, मिनरल वाली जो मिनरल बेस्ड जो फैक्ट्रीज होती हैं, जो मिल्स होंगी उनके अंदर इंडस्ट्री में, तो हाईटेक प्रेसिजन ग्लास फैक्ट्री जिसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है, धौलपुर, उसने टेक ओवर किया और यहाँ पर ग्लास मटेरियल प्रोडक्शन शुरू कर दिया, जिसमें मेनली बॉटल्स हुआ करती थी। और बॉटल्स कैसी, जो भी ग्लास मटेरियल बेस, जैसे मान लो कि वाइन वाइन प्रोडक्ट को स्टोर करना है, प्रिजर्व करना है वाइन्स के लिए, तो ग्लास फैक्ट्री के तौर पे इसको डेवलप किया गया फिर। बट आज एट प्रेजेंट अगर देखा जाए तो यहाँ पर 19 जनवरी 2016 के बाद से जब से नई मशीनरी इंस्टॉल की गई है, Sugar प्रोडक्शन को एक तो रीस्टार्ट कर दिया गया है, दूसरा यहाँ पर जो Sugar प्रोडक्शन के बाद में जितना भी बायोमास बचता है, जितना भी मटेरियल एक तरीके से वेस्ट के फॉर्म में मिलता है, उससे इलेक्ट्रिसिटी प्रोडक्शन का काम भी किया जाता है, जो लगभग लगभग पाँच मेगावाट तक अचीव हो चुका है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ है। और ये जो ग्लास फैक्ट्री का जो काम है ये भी साइड बाई साइड चलता रहता है। तो इलेक्ट्रिसिटी प्रोडक्शन, Sugar प्रोडक्शन और ग्लास प्रोडक्शन, ठीक है। और जब Sugar प्रोडक्शन होता है तो कहीं ना कहीं साइड बाई साइड छोटे मोटे फैक्ट्रीज ऐसी भी लग जाती हैं जहाँ पे अल्कोहल प्रोडक्शन होना भी शुरू हो जाता है, ठीक है। तो ये रहा अपना Sugar इंडस्ट्री का। अब देखते हैं अपन Vegetable घी की बात करें। Vegetable घी राजस्थान में अगर बात की जाए तो 1964 में पहली बार भीलवाड़ा में प्रोडक्शन के लिए कारखाना लगाया गया। अभी तक आज अगर प्रेजेंट में बात करें तो टोटल छः मिल्स हैं राजस्थान में, जिनमें चार जयपुर में है, एक चित्तौड़गढ़ में है, एक भीलवाड़ा में है। तो ये डेटा एज इट इज़ आपको थोड़ा याद रखना पड़ेगा। और सारी की सारी प्राइवेट सेक्टर की हैं ये। आपने नाम भी सुना होगा, स्कूटर, अशोका, सुदामा, पारस, विनायक, सम्राट, केसरी, बहुत सारे ब्रांड नेम से चलती है। तो इन पे बेस्ड कई बार क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, चार पांच नाम दे देंगे और ये पूछ लेंगे ये किससे रिलेटेड है, तो वो किससे रिलेटेड हो जाएंगे, Vegetable घी से रिलेटेड। मिल्क पाउडर की अगर बात की जाए तो राजस्थान में जब एग्रो फूड पार्क कोटा में स्टैब्लिश किया गया था 15 जुलाई 2011 को, उस टाइम पे मिल्क पाउडर प्रोडक्शन के लिए पहला और इकलौता एक प्लांट लगाया गया था मिल्क पाउडर प्रोडक्शन के लिए। और मिल्क पाउडर प्रोडक्शन की ज़रूरत कहाँ पड़ती है? छोटे बच्चों को जब दूध की रिक्वायरमेंट होती है और उनकी किसी भी वजह से, मतलब मदर की डेथ हो जाए या फिर किसी वजह से मदर बीमार है, तो इनिशियली उनको जो मिल्क की रिक्वायरमेंट होती है तो उसको फुलफिल करने के लिए मिल्क की रिक्वायरमेंट होती है, दूध की ज़रूरत पड़ेगी। अब दूध वहाँ पर ऑन द स्पॉट हॉस्पिटल्स में या कहीं पर अवेलेबल नहीं है, तो आप क्या करते हो, मिल्क से मिल्क पाउडर बना लेते हो और मिल्क पाउडर को फिर आप प्रिजर्वेटिव से प्रिजर्व करके डब्बों में पैक करके सेल आउट कर देते हो। और फिर उसके अंदर अगर थोड़ा सा गर्म पानी गुनगुना करके एकदम ल्यूक वार्म करके पानी मिला दोगे तो वापस एक मिल्क फॉर्म में आ जाता है। तो कहने का मतलब ये जो कंस्ट्रेंट थे पहले मिल्क की शॉर्टेज वाले या फिर किसी भी वजह से छोटे बच्चों के लिए प्रॉब्लम आनी, उस चीज़ को इंश्योर करने के लिए मिल्क पाउडर का एक इंडस्ट्री राजस्थान में भी 2011 में इकलौती इंडस्ट्री, जो पहली और इकलौती, अभी तक दूसरा कोई है नहीं। बायोडीजल ऑलरेडी अपन बात कर चुके हैं फ्यूल मिनरल्स के अंदर, वहाँ से ही थोड़ा सा पिक करके वो की वो चीज़ें रिपीट करूँगा, पर यहाँ पर थोड़ा सा एडवांसमेंट बताऊँगा। होहोबा, जोजोबा, रतनजोत या येलो गोल्ड करके बोला जाता है, जो एक इजरायली प्लांट है, उस पर बेस्ड रिसर्च चल रही है कैसे भी करके बायोडीजल बनाया जा सके। जैसे कि बायोफ्यूल पॉलिसी 2018 जो राजस्थान इंडिया का पहला स्टेट था जिसने सबसे पहले अडॉप्ट किया था इंप्लीमेंट करने के लिए इस पॉलिसी को, तो उसमें भी क्या टारगेट है कि बायोडीजल मतलब डीजल जो कंटेंट है उसमें बायोडीजल को भी ब्लेंड करें, जिससे कि पॉल्यूशन लेवल डाउन करो, कॉस्ट जो है वो भी रिड्यूस कर दो, ये सारे बेनिफिट्स इंश्योर करने के लिए। राजस्थान में ये जो होहोबा है इसके प्रोडक्शन को इंश्योर करने के लिए फार्म हाउसेज हैं। एक तो फार्म हाउस है ढंड जयपुर में, एक है फतेहगढ़ सीकर में। These are very important facts, आपको याद रखने हैं। राजस्थान में alcohol production point of view से देखा जाए तो अलवर बहुत फेमस है। अलवर में बहुत ज़्यादा अल्कोहल प्रोड्यूस होता है, इसलिए राजस्थान का स्कॉटलैंड भी बोला जाता है। ये एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है, थोड़ा याद रखो तो अच्छा रहेगा आपके लिए। ओके, नेक्स्ट अगर बात करें एग्रीकल्चर बेस्ड इंडस्ट्री की तो वो है वुलन इंडस्ट्री, मतलब ऊन उद्योग। ऊन उद्योग की बात की जाए तो देखो मैं ऑलरेडी लाइव स्टॉक पढ़ा चुका हूँ, कितनी ब्रीड्स मिलती है अपने यहाँ पे, और सारी की सारी ब्रीड्स अच्छी मतलब बढ़िया क्वालिटी की ऊन प्रोवाइड करती है। उनके अलग अलग उनके यूसेज हैं, फाइन से लेकर के बिल्कुल रफ तक की वूल अपने यहाँ राजस्थान में अवेलेबल है। तो आप समझ सकते हो कि कितना एक ब्रॉड बेस अवेलेबल है इस इंडस्ट्री के लिए, रॉ मटेरियल सप्लाई के लिए। तो राजस्थान में इंडिया का लगभग लगभग 40% दैट इज़ हाईएस्ट, सबसे ज़्यादा वूल प्रोडक्शन होता है अगर इंडिया के हिसाब से देखा जाए तो राजस्थान में। एशिया की सबसे बड़ी वुलन मंडी जो है, ऊन की मंडी, वो बीकानेर है, ठीक है। और सबसे बड़ा सेंटर जहाँ पे वुलन क्लोथ्स का प्रोडक्शन होता है, देखो Cotton और वुलन प्रोडक्शन दोनों जगह कहाँ पे हो रही है सबसे ज़्यादा, भीलवाड़ा में। तो आप कंफ्यूज मत होना कि कहीं आप ब्लाइंडली ये सोच लो कि हाँ Cotton के लिए पूछा है, भीलवाड़ा का नाम आ रहा है तो Cotton के लिए फेमस होगा, नहीं, वूल के लिए भी भीलवाड़ा फेमस है।
स्टेट वुलन मिल ये स्टैब्लिश की गई कहाँ पे? बीकानेर में, जो गवर्नमेंट ऑफ राजस्थान का कहीं ना कहीं इसमें स्टेक है। फिर बात करें कि इंडिया लेवल पे वुलन बेस्ड जो भी इंडस्ट्री है उसके एडवांसमेंट के लिए, रिसर्च एंड डेवलपमेंट को प्रमोट करने के लिए बोर्ड स्टैब्लिश किया गया कहाँ पे? जोधपुर में। ये कुछ इंपॉर्टेंट इंस्टीट्यूशंस हैं जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, राइट। तो all India woollen development board ये कहाँ पर है? जोधपुर में। और अगर woollen industry point of view से देखा जाए तो इंपॉर्टेंट प्लेसेस कहाँ कहाँ पे हैं? भीलवाड़ा बात कर ली, बीकानेर भी बात कर ली, जोधपुर भी बात कर ली, इनके अलावा कोटा, चूरू, लाडनू जो कि नागौर में है, ये भी इंपॉर्टेंट प्लेसेस है जहाँ पर वुलन इंडस्ट्री एक्टिवेटेड है, काम कर रही है। तो इस तरीके से आज अपना agriculture raw base, raw material base जो इंडस्ट्री है राजस्थान की वो कवर होती है। नेक्स्ट वीडियो कल मैं ज़रूर दूंगा। Thank you.